आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी चीज़ tiranga dhokla. फ्रेंड्स 26 जनवरी आ रहा है तो इस अवसर पर आप ज़रूर बनाइएगा, बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। हाय एवरीवन, मैं हूं कविता और Gupta Creative Recipe में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। tiranga dhokla बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सूजी लिया है, तो इसको पहले मैं एक बाउल में वो निकाल लेती हूँ। तो सबसे पहले हम घोल तैयार करेंगे। एक छोटी कटोरी से मैंने यहाँ पे आधा कटोरी दही लिया है और ये ज़्यादा खट्टा नहीं है तो आप एक दिन का पुराना दही भी ले सकते हैं। तो थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर घोल तैयार कर लेंगे। तो सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे सूजी को, ज़रा से भी इसमें लम्स नहीं होना चाहिए। घोल तैयार हो गया है तो अब हम इसको साइड में रख देते हैं फूलने के लिए। तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। ढोकला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे केक टिन लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह कोई थाली भी ले सकते हैं। और इसमें अच्छे से चारों तरफ तेल लगा लेंगे। अब एक दूसरा बाउल लेंगे, इसमें कटा हुआ बारीक प्याज डालेंगे, धनिया डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च डालेंगे। चीज़ ढोकला बना रहे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है। आपके पास जो भी चीज़ हो आप डाल सकते हैं या पनीर भी डाल सकते हैं। एक चौथाई काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक चौथाई नमक डाल देंगे। थोड़ा ही नमक डालें, नहीं तो तेज़ भी हो सकता है। और मिक्स कर लेंगे सभी को। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब इसको साइड में रख लेते हैं। चलिए अब सूजी को देख लेते हैं। तो देखिए सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गया है और गाढ़ा हो गया है। तो इसे मैं तीन भाग में करूँगी सूजी को। तो पहले हम सारे सूजी को एक बाउल में निकाल लेते हैं। tiranga sandwich बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच हरी धनिया की चटनी डाल दे रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये अभी भी पूरी तरह से ग्रीन नहीं हुआ है। अब इसमें एक पिंच ग्रीन फूड कलर डाल देंगे और फिर से इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए ग्रीन बेस कलर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये जो हमारा ढोकला बनेगा बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। और एक चौथाई अब मीठा सोडा डाल देंगे इसको फ्लफी बनाने के लिए। सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से तैयार करना है। तो अब हम इसको केक के मोल्ड में डाल लेते हैं। अब इसे हल्का सा टैप कर देंगे और चलते हैं गैस की तरफ, क्योंकि मैंने पानी भी गर्म होने के लिए रख दिया है और पानी भी अच्छे से उबलने लगा है। अब इसे ढककर पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे मीडियम आंच पर, ताकि अच्छे से पक जाएगा। एक लेयर स्टीम हो रहा है, तब तक हम बाकी का भी तैयार कर लेते हैं। तो देखिए घोल काफ़ी गाढ़ा है, तो इसमें हम पानी डालकर थोड़ा सा अच्छे से इसको मिला लेते हैं। एक चम्मच तेल डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल सेम इसी तरह से तैयार करना है।
इसमें से भी आधा बैटर निकाल लेंगे। फ्रेंड, तिरंगा में ग्रीन के बाद वाइट कलर आता है तो हम वाइट कलर तैयार करेंगे। तो इसमें मैंने फिर से एक चौथाई मीठा सोडा डाल दिया है। अगर आप इनो फ्रूट सॉल्ट डाल रहे हैं तो एक पैकेट में तीन बार यूज़ कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल तैयार हो गया है। फिर से चलते हैं हम गैस की तरफ। चार से पाँच मिनट हो गया है तो इसका ऊपर का जो लेयर है सूख गया है। तो जो हमने चीज़ और प्याज का मिश्रण तैयार किया था इसके ऊपर हम फैला लेंगे चारों तरफ। इससे ढोकला का टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा और ये ढोकला बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और ये बड़ों को भी पसंद आने वाला है। तो चारों तरफ मैंने बैटर को डाल लिया है। फिर से इसे ढककर मीडियम आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। तब तक हम तीसरा लेयर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारा जो तिरंगा झंडा होता है उसका जो लास्ट ऑरेंज कलर होता है, इसीलिए हम केसरिया भी बोलते हैं। तो इसको ऑरेंज बनाने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा फूड कलर मिला रही हूँ, जिससे कि बहुत ही प्यारा कलर तैयार हो जाएगा। तो ये हमारा बिल्कुल ऑरेंज कलर तैयार हो गया है। फिर से इसमें एक चौथा मीठा सोडा डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसकी जगह आप चीला या उत्पम भी बना सकते हैं तिरंगा कलर का, क्योंकि कलरफुल चीज़ें बच्चों को बहुत ही पसंद आती है और ये काफ़ी टेस्टी और हेल्दी भी होता है। बैटर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है, तो चलते हैं फिर से गैस की तरफ, चेक कर लेते हैं। इसके ऊपर का लेयर सूख गया है फ्रेंड्स, तो अब इसके ऊपर फिर से ये ऑरेंज कलर डाल लेंगे और अच्छे से फैला लेंगे। तो ये तिरंगा कलर का ढोकला बहुत ही अच्छा लगता है देखने में भी और टेस्ट भी इसका काफ़ी अच्छा होता है। फिर से इसे मीडियम आंच पर ढककर पकाएंगे चार से पाँच मिनट तक। ये ढोकला लगभग दस से पंद्रह मिनट में तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ढोकला काफ़ी अच्छे से फूल गया है। चीज़ का मिश्रण मैंने थोड़ा सा बचा लिया था लास्ट में डालने के लिए, तो फिर से इसके ऊपर हम डालेंगे। थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए यहाँ पे मैं लाल मिर्ची स्प्रिंकल कर दे रही हूँ, आप चाहे तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। और इसे हम फिर से एक से दो मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। ढोकला चेक कर लेते हैं। वाह, अब देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से फूल गया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसके ऊपर तड़का डालेंगे। तो तड़का में मैंने सरसों, कड़ी पत्ता, धनिया और हरी मिर्च डाल के तैयार किया है, पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसलिए मैंने दिखाया नहीं है। आप बिना तड़का के भी तैयार कर सकते हैं ढोकला। ढोकला ठंडा हो गया है तो इसको हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो जो चीज़ है बिल्कुल सूख जाएगा। तो अब इसको हम कट कर लेते हैं। ढोकला बहुत ही अच्छे से फूल गया है और काफ़ी सॉफ्ट बना हुआ है और ये देखने में बहुत ही प्यारा कलर लग रहा है, तिरंगा कलर। ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म सुपर टेस्टी ढोकला बनके तैयार हो गया है, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में तिरंगा कलर। आप इसे चटनी के साथ या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।